आइए अब हम बात करें जो हमारा अगला औद्योगिक समूह या औद्योगिक प्रदेश है, छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश के विषय पर। बच्चों, छोटा नागपुर प्रदेश जो है वो इसलिए प्रसिद्ध है क्योंकि हम इसे भारत का रूर प्रदेश कहते हैं। रूर प्रदेश क्यों कहते हैं, आइए जानते हैं। इस औद्योगिक समूह के विकास के विषय पर यदि हम बात करें तो इसके लिए जो सहायक तत्व हैं वो पहला तो उसके पास ही जो दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र है, यहाँ से इसे पर्याप्त मात्रा में कोयले की उपलब्धता हो जाती है। साथ ही साथ जो ओडिशा है और झारखंड, इन दो क्षेत्रों से या इन दो राज्यों से इसे उत्तम कोटि का लौह अयस्क मिल जाता है। जो छोटा नागपुर औद्योगिक प्रदेश है, इसका यदि हम विस्तार देखें तो ये मुख्य रूप से उत्तरी ओडिशा, झारखंड और पश्चिम बंगाल राज्यों में विस्तृत है। और ये तीनों ही राज्य जो हैं वो पास स्थित क्षेत्र हैं और तीनों ही राज्यों में जो हम लौह अयस्क की बात कर रहे हैं उससे उसमें भी उत्तम कोटि का जो लौह अयस्क है और कोयले की उपलब्धता मिलती है, जो इस क्षेत्र के औद्योगिक विकास के प्रमुख कारक हैं। और अभी हमने बात की थी कि तीनों की ही जो उपलब्धता है ये इसे भारत का रूर क्षेत्र जो है वो बनाते हैं। और जो उत्तम कोटि का लौह अयस्क और जब हम खनिजों की बात कर रहे हैं या कोयले की बात कर रहे हैं तो ये जो बातें हैं या इन खनिजों की जो उपलब्धता है वही इस क्षेत्र में जो भारी उद्योग हैं उनके विकास को प्रेरित करती है या प्रोत्साहित करती है। और इसी कारण हम देखते हैं कि यहाँ पर जितने भी भारी उद्योग जो हैं वो लगाए गए हैं या इन्हें लगाने की सुविधा भी यहाँ पर मिलती है। अब हम देखते हैं जो जमशेदपुर है, आपका बर्नपुर, कुल्टी, दुर्गापुर, बोकारो और राउरकेला जो प्रदेश है वो यहाँ पर लोहा और इस्पात के जो बड़े एकीकृत कारखाने की हम बात करें तो वो यहाँ पर स्थापित किए गए हैं। अब हम देखते हैं इस लोहा और इस्पात कारखाने के अतिरिक्त इस प्रदेश में जो है प्रमुख उद्योगों की जब हम बात करते हैं तो वो जो भारी इंजीनियरिंग उद्योग हैं, मशीनी उपकरण, सीमेंट, रेल के इंजन या बिजली का जो भारी सामान बनाया जाता है वो विनिर्माण उद्योग जो है यहाँ पर लगाए गए हैं। हम यदि इस औद्योगिक प्रदेश के जो प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं जिनका अधिक विकास हुआ है तो इस इस संदर्भ में यदि हम बात करें तो हम देखते हैं इस क्षेत्र में रांची, धनबाद, चाईबासा, सिंदरी, हजारीबाग, जमशेदपुर, बोकारो, इसके साथ ही साथ राउरकेला, दुर्गापुर, आसनसोल और डालमिया जो नगर है, इस क्षेत्र के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। इस क्षेत्र के इतने अधिक विकसित होने का जो प्रमुख कारण है, यदि हम उसकी बात करें तो देखते हैं कि नंबर वन, इस क्षेत्र में हमने पहले ही बात की कि जो ओडिशा है और झारखंड, इन दो क्षेत्रों से इसे आपको कोयला और लौह अयस्क की प्राप्ति हो रही है। तो देखते हैं झरिया, रानीगंज और बोकारो गिरिडीह जो क्षेत्र है, यहाँ से इस क्षेत्र को कोयला मिल जाता है। दामोदर घाटी जो कोयला क्षेत्र है, यहाँ से इसे पर्याप्त मात्रा में कोयला मिल जाता है और यहाँ पर बड़े-बड़े जल विद्युत संयंत्र जो हैं वो लगाए गए हैं, जिससे इस क्षेत्र में ताप की आपूर्ति हो जाती है या ताप की जो आपूर्ति है, यहाँ पर स्थित जो विभिन्न उद्योग हैं उन्हें ऊर्जा से संबंधित कोई समस्या जो है वो नहीं आती। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं इसके आसपास जितना सघन बसाहट है या जो सघन बसे क्षेत्र हैं, वहाँ से इसे सस्ते दर पर श्रम जो है वो उपलब्ध हो जाता है। साथ ही साथ आयात निर्यात की सुविधा की यदि हम बात करें तो इस क्षेत्र से कोलकाता जो है वो बहुत अधिक दूर नहीं है और इस कारण यहाँ पर जो निर्मित माल है उसे दूसरे देशों और विदेशों में निर्यात की सुविधा उपलब्ध हो जाती है और साथ ही साथ बाहरी क्षेत्रों से आयात की भी सुविधा कोलकाता बंदरगाह के कारण यहाँ पर मिल जाती है। अब जो यहाँ पर हुगली नदी है, हुगली नदी के औद्योगिक क्षेत्र में जो औद्योगिक विकास हुआ है वो हम कह सकते हैं एक प्रकार से कि एक संतृप्त अवस्था तक पहुँच चुका है और इसी कारण से यहाँ के औद्योगिक वृद्धि में वहाँ का जो प्रादेशिक संतुलन को बनाए रखने के लिए शासन के द्वारा या सरकार के द्वारा भी बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं, जो यहाँ पर छोटा नागपुर जो औद्योगिक प्रदेश है उसके विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमारा अगला औद्योगिक प्रदेश है विशाखापट्टनम गुंटूरू औद्योगिक प्रदेश। इस औद्योगिक प्रदेश का जो विस्तार है वो आंध्र प्रदेश के उत्तर पूर्व में विशाखापट्टनम जिले से कुरनूल, विशाखापट्टनम जिले से कुरनूल और प्रकाशम जिले से आंध्र तट के साथ-साथ पूरा इसका क्षेत्र जो है वो विस्तृत हमें मिलता है।
यहाँ पर जो औद्योगिक विकास हुआ है उसका श्रेय यहाँ पर विशाखापट्टनम और मछलीपट्टनम जो बंदरगाह हैं उनको जाता है। वो इसलिए क्योंकि इन बंदरगाहों या इन जो पत्तन प्रदेश है, पत्तन जो स्थान है, इनका पृष्ठ क्षेत्र या हम पृष्ठभूमि की जब बात कर रहे हैं तो ये बहुत ही आ, मतलब कृषि के यदि कृषि के दृष्टिकोण से देखें तो भी ये बहुत विकसित क्षेत्र है और यहाँ पर अपार जो खनिज संसाधन हैं उनके भंडार भी देखने को मिलते हैं। ये दोनों ही चीज़ें जो है वो कृषि से संबंधित और खनिज संपदा से संबंधित औद्योगिक विकास के लिए यहाँ पर इसे महत्वपूर्ण आधार जो है वो प्रदान करता है। इसके साथ ही हम देखते हैं इस क्षेत्र में ऊर्जा का जो प्रमुख सोर्स या प्रमुख स्रोत की यदि हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो गोदावरी द्रोणी है, गोदावरी बेसिन में जो कोयला क्षेत्र है वो यहाँ पर ऊर्जा के प्रमुख स्रोत के रूप में उपलब्ध है, जो यहाँ पर औद्योगिक विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। विशाखापट्टनम में जो 1941 में हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड की स्थापना की गई, इसके बाद यहाँ की जो पेट्रोलियम परिष्करण शाला है इसने कई पेट्रोलियम उद्योगों को जन्म दिया है, जो इस औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए हम एक उत्तरदायी कारक के रूप में देख सकते हैं। विशाखापट्टनम में जो लौह इस्पात उद्योग है, लोहा इस्पात का जो कारखाना है, ये एक उच्च तकनीक पर आधारित है या हम कहें कि उच्च प्रौद्योगिकी पर आधारित कारखाना है। ये भारत का एकमात्र लौह इस्पात संयंत्र है जिसे कि किसी भी तटीय क्षेत्र की स्थिति का लाभ मिलता है, समुद्र तटीय क्षेत्र की स्थिति का लाभ मिल रहा है। भारत में जितने भी लौह इस्पात उद्योग स्थित हैं उसमें विशाखापट्टनम का ही जो लौह इस्पात संयंत्र है वो तटीय स्थिति का लाभ उठा पाता है। यहाँ पर उच्च कोटि के जो लौह अयस्क हैं वो छत्तीसगढ़ के जो बैलाडिला क्षेत्र है यहाँ पर से आयात किए जाते हैं, मंगाए जाते हैं। और जो गुंटरू जिले की हम बात करें तो गुंटरू जिले में हम देखें सीसा और जस्ता का प्रगलन संयंत्र जो है वो स्थापित किया गया है। इस प्रदेश के अन्य प्रमुख उद्योगों की जब हम बात करते हैं तो देखते हैं कि चीनी उद्योग है, वस्त्र उद्योग है, जूट उद्योग, सीमेंट उद्योग, एल्यूमिनियम उद्योग और जो इंजीनियरिंग के हल्के सामान बनाए जाते हैं इनके विनिर्माण उद्योग इस क्षेत्र में स्थापित किए गए हैं।
प्रमुख औद्योगिक केंद्र की जब हम बात करते हैं तो विशाखापट्टनम, विजयवाड़ा, विजयनगरम, राजमुंद्री और इसके साथ ही साथ गुंटरू, एलुरु और कुरनूल जिला जो है ये प्रमुख औद्योगिक केंद्र के रूप में विकसित हुए हैं। अगला औद्योगिक प्रदेश है आपका गुड़गांव, दिल्ली और मेरठ प्रदेश। इस प्रदेश का जो विकास है वो हालांकि बहुत पहले से हुआ है, लेकिन स्वतंत्रता के बाद यदि हम बात करें तो इस प्रदेश ने बहुत तेज़ी से विकास किया। यहाँ पर प्रमुख रूप से दो औद्योगिक पेटियाँ जो है वो हमें मिलती हैं। इनमें से एक जो है वो उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में जो आगरा है, मथुरा और मेरठ, सहारनपुर के मध्य में विभाजित है और दूसरी जो पेटी है वो हरियाणा में फरीदाबाद, गुड़गांव और अंबाला तक जो है वो फैली है। तो पूरे क्षेत्र का विस्तार दो विस्तृत पेटियों के रूप में हमें देखने को मिलता है और ये दोनों ही पेटियां जो हैं वो दिल्ली के आसपास, मतलब दिल्ली के पास स्थित हैं और एक दूसरे से मिलकर एक समूह की रचना करती हैं। इस प्रदेश का जो औद्योगिक विकास है में सबसे बड़ा जो योगदान है यहाँ पर स्थित जो भाखड़ा नांगल परियोजना है, इसका महत्वपूर्ण योगदान है, क्योंकि इस परियोजना से इस औद्योगिक क्षेत्र को, इस औद्योगिक समूह को पर्याप्त मात्रा में जल विद्युत शक्ति जो है वो मिल जाती है। इसके साथ ही साथ हम देखते हैं जो पानीपत और फरीदाबाद से ताप विद्युत शक्ति इस क्षेत्र को मिल जाती है, जो इस क्षेत्र के औद्योगिक विकास के लिए महत्वपूर्ण कारक के रूप में उभरा हुआ है। चूँकि यह क्षेत्र खनिज संपदा या खनिज संसाधनों के क्षेत्र से बहुत दूर स्थित है, इसी कारण से यहाँ पर जो हल्के और बाजार बाजारोन्मुख उद्योग हैं, इनका जो विकास किया गया है। इसमें भी जो मुख्य उद्योग की हम बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक्स है, इंजीनियरिंग उद्योग है और जो हल्के सामान हैं और साथ ही साथ जलयान निर्माण के जो हैं विनिर्माण उद्योग यहाँ पर प्रमुख रूप से स्थापित किए गए हैं। इन उद्योगों के अतिरिक्त हम देखें तो यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग, <clears throat> ऊनी वस्त्र उद्योग और होजरी, चीनी, सीमेंट उद्योग जो है इनका प्रमुख रूप से विकास हुआ है। यहाँ पर इस क्षेत्र में सॉफ्टवेयर जो उद्योग है ये अभी-अभी एक नए उद्योग के रूप में उभरा है और इसके दक्षिण क्षेत्र में हम देखें तो जो मथुरा और आगरा औद्योगिक समूह हैं। यहाँ पर कांच और चमड़े का सामान इस प्रदेश को एक विशिष्टीकरण प्रदान करते हैं या इस प्रदेश की एक प्रमुख विशेषता के रूप में हमें मिलता है। अब हमारा आठवां और अंतिम औद्योगिक प्रदेश है, जिसे हम कोल्लम तिरुवनंतपुरम औद्योगिक प्रदेश के नाम से भी जानते हैं। अब हम देखते हैं कि ऐसे तो ये औद्योगिक प्रदेश जो है वो अन्य जो औद्योगिक प्रदेश हैं उनकी अपेक्षा एक छोटा औद्योगिक समूह है और इसका विस्तार जो है दक्षिण केरल के तिरुवनंतपुरम, अलप्पुझा, एर्नाकुलम और त्रिचुर जिलों में हमें मिलता है। चूँकि ये औद्योगिक समूह भी जो है वो जो खनिज संसाधन है उनसे काफ़ी दूर स्थित है, इसी कारण से हम देखते हैं कि यहाँ पर ऐसे उद्योगों का अधिक विकास हुआ है जिन्हें खनिज संसाधन की आवश्यकता नहीं होती, जैसे कि जो रोपण कृषि है और जल विद्युत, ये दोनों ने ही इस प्रदेश को एक औद्योगिक आधार जो है वो प्रदान किया है। यहाँ के मुख्य उद्योग की हम जब बात करते हैं तो देखते हैं सूती वस्त्र है, चीनी, रबड़, कांच, एल्यूमिनियम, कागज और जो नारियल रेशे के उत्पाद हैं उनसे बने वस्तुओं के या उनके विनिर्माण उद्योग है। इसके साथ ही साथ एल्यूमिनियम और जो सीमेंट उद्योग है वो इस औद्योगिक समूह के उल्लेखनीय उद्योग जो हैं हम कह सकते हैं। और साथ ही साथ जब से जो कोच्चि में तेल परिष्करणशाला का विकास हुआ है उसके बाद से इस प्रदेश जो ये प्रदेश है इस प्रदेश को एक नया आयाम मिल गया है, ये हम कह सकते हैं। इस औद्योगिक समूह के प्रमुख औद्योगिक केंद्र की हम बात करें तो कोल्लम, तिरुवनंतपुरम, अलवाय, कोच्चि और अलप्पुझा, ये जो हैं यहाँ के इस क्षेत्र के प्रमुख औद्योगिक केंद्र हैं। तो ये हो गए हमारे आ, प्रमुख औद्योगिक समूह और औद्योगिक प्रदेश, जो हमने आठ औद्योगिक प्रदेशों की बात की और हमने देखा कि ये औद्योगिक समूह या औद्योगिक प्रदेश जो हैं वो क्यों विकसित हुए हैं, ऐसे कौन से कारक हैं जो इनके विकास के लिए उत्तरदायी हैं।
वृहद औद्योगिक प्रदेशों के बाद हम बात करते हैं लघु औद्योगिक समूह। तो आठ वृहद औद्योगिक समूहों के अलावा मुख्य रूप से तेरह लघु औद्योगिक समूह भारत में मिलते हैं।
हम लघु औद्योगिक समूह उन क्षेत्रों को कहते हैं जिन क्षेत्रों में बहुत वो छोटे होते हैं और सीमित क्षेत्रों में जो उद्योग हैं वो वो विकसित होते हैं। तो ये जो समूह है वो लघु औद्योगिक समूह कहलाता है। हमारे भारत में ये बहुत बिखरे हुए रूप में देखने को मिलते हैं। कुछ प्रमुख जो लघु औद्योगिक समूह हैं उनकी बात करते हैं, जिसमें हम पूर्वोत्तर राज्यों में चले जाएँ तो पहला हम देखते हैं असम घाटी क्षेत्र। हम सभी को पता है कि असम में जो है प्रमुख रूप से चाय उत्पादक क्षेत्र है ये, और चाय उद्योग ही यहाँ सबसे विकसित अवस्था में देखने को मिलता है। चाय उद्योग के अलावा चावल है, तिलहन है और पेट्रोलियम से संबंधित जो उद्योग हैं वो विकसित हुए हैं। दूसरा क्षेत्र है दार्जिलिंग तराई क्षेत्र। दार्जिलिंग भी पूर्वोत्तर क्षेत्र है और यहाँ भी दार्जिलिंग का चाय जो है वो विश्व प्रसिद्ध है, हम सभी को पता है, और यहाँ मुख्य रूप से चाय उद्योग ही विकसित हुआ है। तीसरे क्षेत्र की बात करें तो उसमें उत्तरी बिहार और उत्तर प्रदेश का पूर्वी क्षेत्र शामिल है। उत्तर प्रदेश में हम सभी को पता है कि चीनी का उत्पादन बहुत चीनी उद्योग विकसित है, क्योंकि वहाँ पर गन्ने का उत्पादन जो है वो अधिक मात्रा में होता है। और साथ ही साथ बिहार में देखें तो जूट के जो फसल है वो अच्छी तरह से वहाँ पर ली जाती है। इसी कारण से यहाँ पर चीनी, उर्वरक, रसायन और जूट से संबंधित जो उद्योग हैं वो विकसित हुए हैं। चौथा क्षेत्र है आपका कानपुर क्षेत्र। कानपुर में चूंकि ये छोटा नागपुर पठार के आसपास वाला क्षेत्र आता है, इसीलिए यहाँ पर जो लोहे के सामान हैं, साथ ही साथ जूट, रसायन, चीनी, चमड़ा, साइकिल और सूती वस्त्र उद्योग। कानपुर का सूती वस्त्र उद्योग जो है वो प्रमुख उद्योग है और एक विकसित उद्योग के रूप में यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। और इसके साथ ही साथ एल्यूमिनियम और इंजीनियरिंग उद्योग भी यहाँ पर स्थापित हैं। यहाँ पर मैं विशेषकर बोलना चाहूँगी कि सूती वस्त्र उद्योग तो प्रमुखता से देखने को मिलता ही है, इसके साथ ही साथ यहाँ का चमड़ा उद्योग जो है ये एक प्रमुख उद्योग है। फिर नेक्स्ट हम बात करते हैं इंदौर, उज्जैन और नागदा क्षेत्र। ये तीन क्षेत्र मिलकर एक औद्योगिक समूह का निर्माण करते हैं और यहाँ पर हमें कागज, सूती वस्त्र और इंजीनियरिंग उद्योग जो है वो प्रमुखता से देखने को मिलते हैं। हाँ, इंदौर के कपड़े भी फेमस हैं, तो यहाँ आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पर जो सूती वस्त्र उद्योग है उसका सर्वाधिक विकास हुआ है।
फिर नेक्स्ट देखते हैं नागपुर वर्धा क्षेत्र। महाराष्ट्र का नागपुर वर्धा क्षेत्र भी एक लघु औद्योगिक समूह के रूप में विकसित हुआ है, क्योंकि यहाँ पर प्रमुखता से सूती वस्त्र, लोहे का सामान और इंजीनियरिंग उद्योग जो है वो विकसित हुए हैं। फिर नेक्स्ट हम देखते हैं शोलापुर क्षेत्र। ये भी प्रमुखता से यहाँ पर हमें सूती वस्त्र उद्योग ही मिलता है, लेकिन सूती वस्त्र उद्योग के साथ ही साथ चीनी उद्योग का भी यहाँ पर पर्याप्त विकास हुआ है। इसके बाद है कोल्हापुर सांगली क्षेत्र। कोल्हापुर सांगली क्षेत्र ये महाराष्ट्र के दक्षिणी सिरे पर स्थित है, जहाँ हमें इंजीनियरिंग उद्योग, चीनी और साथ ही साथ सूती वस्त्र उद्योग जो है वो विकसित अवस्था में देखने को मिलते हैं। अगले समूह की हम बात करें तो ये जो हमारा दक्षिण में आ जाते हैं हम, जहाँ पर आंध्र प्रदेश का जो कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र है उसका समुद्र तटीय क्षेत्र, डेल्टाई क्षेत्र की जब हम बात कर रहे हैं तो नेचुरली है कि वो एक समुद्र तटीय हिस्सा है। तो कृष्णा गोदावरी डेल्टा क्षेत्र एक लघु औद्योगिक समूह के रूप में विकसित हुआ है। ये आंध्र प्रदेश का पूर्वी समुद्र तटीय भाग है। यहाँ पर हमें मुख्य रूप से जूट का उत्पादन जो है वो आ, उसके लिए जल की बहुत अधिक आवश्यकता होती है। हमें पता है जूट के रेशे को सड़ा कर और उसके बाद उसे धोने के लिए, इसलिए यहाँ पर जूट उद्योग बहुत अधिक मात्रा में विकसित हुआ है। और इसके साथ ही साथ जो चीनी है, सीमेंट है, सूती वस्त्र उद्योग, सूती वस्त्र उद्योग भी आ, हमें पता है जो नमी वाले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर इनका बहुत अच्छी तरह से विकास होता है। तो यही कारण है यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग का काफी विकास हुआ है प्राकृतिक दशाओं और भौगोलिक दशाओं के कारण। और इसके साथ ही साथ कागज और एल्यूमिनियम, रबड़ और कांच का जो सामान बनाने का उद्योग है वो भी पर्याप्त मात्रा में यहाँ पर विकसित अवस्था में मिलता है। इसके बाद हम कर्नाटक में आ जाते हैं, दक्षिणी भारत के अंतर्गत ही। और कर्नाटक का जो बेलगाम और धारवाड़ क्षेत्र है ये भी एक लघु औद्योगिक समूह के रूप में विकसित हो रहा है। और यहाँ पर जो है कर्नाटक का जो उत्तर पश्चिम क्षेत्र है, बेलगाम और धारवाड़ क्षेत्र कर्नाटक के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में स्थित है। यहाँ पर हमें सूती वस्त्र, इंजीनियरिंग उद्योग, रेशमी वस्त्र और चीनी उद्योग जो है वो सर्वाधिक मात्रा में देखने को मिलते हैं। फिर नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं त्रिचूर और पालघाट क्षेत्र। हम एकदम सुदूर दक्षिण में आ जाते हैं तो जो उत्तर केरल है वहां पर स्थित त्रिचूर पालघाट क्षेत्र है। इस क्षेत्र में हमें कृषि पर आधारित या कृषि के आधार पर जो विकसित हुई हस्तकला है उसका सर्वाधिक विकास हुआ है। और यहाँ पर मुख्य रूप से नारियल तेल और नारियल के जो रेशे होते हैं उनसे वस्तुएं बनाने के जो उद्योग हैं वो बहुत अधिक विकसित अवस्था में हैं।
और इनके अतिरिक्त प्लाईवुड, रबड़ और सूती वस्त्र उद्योग का भी यहाँ पर विकास हुआ है। फिर हम आ, कोचीन आ जाते हैं। कोचीन भी केरल के अंतर्गत, तो इसमें क्विलोन क्षेत्र बारहवें नंबर का आपका लघु औद्योगिक समूह जो है वो क्विलोन क्षेत्र है। क्विलोन जो है ये केरल का एक मुख्य औद्योगिक नगर है, जहाँ पर हमें जलयान निर्माण, कांच के सामान, हम विभिन्न रसायनों की बात करें या सूती वस्त्र की बात करें, कागज हो गया, एल्यूमिनियम उद्योग, ये जो है इनका विकास हुआ है। क्योंकि यहाँ पर बंदरगाह की सुविधा उपलब्ध है, इसलिए पत्तन की सुविधा या बंदरगाह की सुविधा होने के कारण इस क्षेत्र का बहुत अधिक औद्योगिक विकास होने की अपार संभावनाएँ हमें देखने को मिलती हैं। फिर है तेरहवें नंबर का चेन्नई क्षेत्र। हम सभी को पता है चेन्नई जो है वो तमिलनाडु की राजधानी है। तो राजधानी नगर होने के साथ साथ ये एक महानगर भी है और बंदरगाह भी है। ये तीन चीजें जो हैं वो इस क्षेत्र के विकास में बहुत अधिक सहायक हैं। और तमिलनाडु की राजधानी के साथ बंदरगाह और चेन्नई महानगर होने के कारण यहाँ उद्योगों का भी पर्याप्त विस्तार देखने को मिलता है। यदि हम उद्योगों की बात करें तो प्रमुख रूप से जो रेल के डिब्बे बनाए जाते हैं, तो रेल के डिब्बे बनाने का उद्योग, चीनी उद्योग है, रसायन उद्योग, रबड़, सीमेंट, साइकिल निर्माण के उद्योग हैं या लोहे के सामान और सूती वस्त्र बनाने के उद्योगों का यहाँ पर बहुत अधिक विकास हुआ है। ये हो गए लघु औद्योगिक समूह। लघु औद्योगिक समूह के बाद हमें कुछ जो है औद्योगिक क्षेत्र के विस्तार के संबंध में औद्योगिक जनपद देखने को मिलते हैं हमारे देश में। औद्योगिक जनपद जो है वो हम इसे ऐसे समझ सकते हैं, ऐसे क्षेत्र होते हैं, जनपद या जिले होते हैं जो जिन्होंने अभी अभी औद्योगिक विकास की तरफ कदम रखा है, या हम ये कहें कि वहाँ पर उद्योगों के विकास की आधारशिला रखी गई है, शुरुआत हम इसे मान सकते हैं। और ये भी हमें बहुत ही बिखरे हुए रूप में भारत में मिलते हैं। इन क्षेत्रों का जो विकास है, चाहे हम औद्योगिक जनपद कह दें या औद्योगिक जिलों की बात करें, तो इनका विकास जो वहाँ पर स्थानीय रूप से प्राकृतिक संपदाएँ मिलती हैं या जो बाजार का विकास वहाँ पर मिलता है हमें, उन्हीं के कारण इन क्षेत्रों का सबसे अधिक विकास हुआ है। तो प्रमुख रूप से पंद्रह औद्योगिक जनपद हमें यहाँ पर मिलते हैं, जिसमें कश्मीर, जम्मू की बात कर लें, दूसरा पंजाब में अमृतसर, उत्तर प्रदेश में रामपुर जिला और उत्तर प्रदेश में ही आगरा है, गुजरात के कच्छ की बात करें, उड़ीसा में कटक है, मध्य प्रदेश में जबलपुर मध्य प्रदेश में जबलपुर है और ग्वालियर भी। फिर महाराष्ट्र में भंडारा है, छत्तीसगढ़ में प्रमुख रूप से रायपुर जिला, आंध्र प्रदेश का निजामाबाद, आंध्र प्रदेश में ही आदिलाबाद, तमिलनाडु में उत्तरी आर्कट जिला और तमिल में ही तिरुनेलवेली जो है ये भी प्रमुख रूप से विकसित हुआ है और तिरुनेलवेली के साथ साथ रामनाथपुरम जो है तमिलनाडु में हमें तीन जिले जो हैं वो औद्योगिक जनपद या जिले के रूप में प्रमुखता से विकसित रूप में देखने को मिलते हैं, जिनकी भविष्य में यहाँ पर मिलने वाली संपदाओं या संसाधन के आधार पर या बाजार के आधार पर इनके विकास की अपार संभावनाएँ यहाँ पर मिलती हैं। तो ये हो गए हमारे औद्योगिक समूह के अंतर्गत बृहद औद्योगिक समूह, लघु औद्योगिक समूह और कुछ औद्योगिक जनपद।